हाई दोस्तो इस वीडियो में हम जानेंगे उन लोगों के बारे में जिन लोगों ने उत्राखंड आने के लिए ओनलाइन अपलाई किया था और अभी वो अपने घर आने के लिए वेट कर रहे हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आप कैसे चेक करेंगे कि आपका वो रजिस्ट्रेशन अप्रूव हुआ है घराने के लिए या अभी तक नहीं हुआ है तो आप वीडियो के साथ पूरा बने रही है एंड तक तो अभी मैं आपको लेकर कर आया हूँ उस वेबसाइट पर या उस लिंक पर आप कह सकते हैं जहां से आपको ये चेक करना है कि आपका रजिस्ट्रेशन जो हुआ था वो अप्रूव हुआ है घराने के लिए या अभी तक नहीं हुआ है या जो भी कंडिशन उसके साथ ज्छ चे सबाइवा है अपको ये अपने रिच्रेशन किया था उस टाcejम पर आपको देक लिए ती थी दोनों ही जगाओ पर आपका रिच्ट्रेशन मेरे पास से करना हुआ् और यहां पर एंटर करना है जिस पर आपका रिच्ट्रेशन के टाइम पर और टी पी आया था थ कि किस तरह से आगे प्रोसेस करनी है तो चलिए फटा-फट से यहाँ पर उसका डिटेल एंटर कर देते हैं सब्मिट पर क्रिक करते ही कुछ सेगिंड में आपका यह प्रोसेस हो जाएगी और सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको पता चल जागा कि आपका पास जो है और यह किस कंडिशन में अपरूब किया गया है देखिए यहाँ पर जो है उपर रहेगा पास का नंबर यह वही नंबर है जो आपका अप्लिकेशन नंबर था उसके बाद नाम रहेगा चान्डिट का और यहाँ पर जो थर्ड ओप्शन है वो है अरोगे से तु एप का इनके साथ कोई है या नहीं है ठीक है उसके बाद यहाँ पर लिखा है permission to enter a state of उत्राखंड after screening at border checkpoints यानि के आपको तभी परमिशन मिलेगी उत्राखंड आने की जब आप जिस border को cross करेंगे वहां से आपकी screening वगरा हो जाएगी इसमें फिर नीचा आती है detail देखिए इनका जो है अपना वाहन है घर आने के लिए इसलिए बहुत जल्दी ही अप्रूब लेटर मिल गया है और इनकी जरनी की डेट है यानिको इनको कब वहां से निकलना है और कब तक अपने घर पहुचना है देखिए यहाँ पर लिखा है travel start date and time 10-5-2020 यानिके ये 10 तारिक को अपने जहां पर फसे हुए हैं वहां से घर के लिए निकलेंगे और 13 तारिक से पहले पहले इनको अपने घर पहुचना है और यह जो पास है 13 तारिक के बाद रिजेक्ट हो जागा उसके बाद आपको घराने की परमिशन नहीं मिलेगी and location पी इसमें लिखी है और नीचे जो इसके rules और regulations है वो यहां पर बहुत ज़री है आपको समझना बहुत ज़री है यहां पर लिखा है he she will have to undergo a mandatory 14 day quarantine यानि के आपको 14 दिन का quarantine लेना बहुत ज़री है उसके बाद इसमें जो main point है वो यह लिखा है you are requested to bring a medical screening certificate with you without that you are not allowed to enter the state मतलब कि जब आपकी screening होगी तो वहां से आपक screening करा दी और वहां से certificate नहीं लिया तब आपको आपके उत्रखंड state में गुषने की permission नहीं दी जाएगी तो इस तरह से यह सारी details आप इसमें देख सकते हैं और कुछ candidates ऐसे हैं जो बाहर फसे वे हैं और वह बस वगरा से आने का wait कर रहे हैं तो वह वहां पर भी pending for approval दिखा रहा है मैंने वह भी चेक किया था तो उसमें आपको टैंसर नहीं है थोड़ा सा wait करना है टाइम लगेगा सभी को दिरे दिरे अप्रूव जो है मिलता रहेगा और आप दिरे अपने अपने घर को आता रहेंगे तो बस आज की इस वीडियो में से नहीं उमीद आपको वीड करें और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें मिलेंगे नए अपडेट से अगली वीडियो में तब तक के लिए जाहिन बाबाए